Hello everyone, welcome back. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कॉन्वेक्स हल के बारे में। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। तो convex hull is the smallest convex polygon that contain all the point in the plane. मतलब हमको कोई बहुत सारे पॉइंट गिवन होंगे और हमको उस पॉइंट को एक स्मॉलेस्ट कॉन्वेक्स पॉलीगॉन बनाना है उस सारे पॉइंट से। तो, तो हम लोग क्या करेंगे, ये जितने भी पॉइंट हैं उसको हम लोग क्लॉकवाइज कवर करते जाएंगे, एक से दूसरे को मैच कर देंगे। ठीक, जब मैच कर देंगे जो बाकी जो पॉइंट होंगे वो क्या होंगे, उस जो हम लोग पॉलीगॉन बनाएंगे उस कॉन्वेक्स पॉलीगॉन जो सारे पॉइंट को कवर करके, तो सारे पॉइंट्स हम लोग के क्या हो गए, कवर हो गए। ठीक, तो हम लोग ने सारे पॉइंट को ज्वाइन कर लिया और एक हम लोग का बन गया कॉन्वेक्स पॉलीगॉन। और इसी को हम लोग बोलते हैं क्या है, कॉन्वेक्स हल्क बोलते हैं, कॉन्वेक्स हल बोलते हैं। ठीक, तो एक छोटा सा प्रोग्राम गिवन होगा आपको, क्वेश्चन गिवन होगा और उसको हम लोग करना, करना किससे है, डिवाइड एंड कॉन्कर रूल से उसको करना होगा। तो हमारे पास एक क्वेश्चन गिवन होगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा और उसके माध्यम से हम लोग क्या बनाएंगे, कॉन्वेक्स हल बनाएंगे और स्मॉलेस्ट कॉन्वेक्स पॉलीगॉन हमारा बनेगा जब हम लोग सारे पॉइंट्स को कवर कर लेंगे। तो हमारे पास कुछ पॉइंट गिवन होगा और क्वेश्चन क्या होगा, given a set X at a point P one, X N Y N and P X M Y N is a plane, we want to find a convex hull find करना होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें एक वाई एक्सेस ले लेंगे, ये हमारा वाई एक्सेस है और ये हमारा क्या हुआ, एक्स एक्सेस है। सबसे पहले इसमें करेंगे क्या, हम लोग मिनिमम एक्स के इधर मिनिमम मिनिमम पॉइंट और एक्स के इस एक्स के इस साइड हम लोग क्या ले लेंगे, मिनिमम पॉइंट और एक्स के इस साइड मैक्सिमम पॉइंट को ले लेंगे। तो हमारा मिनिमम पॉइंट कौन सा, ये हमारा क्या है, मिनिमम पॉइंट, ठीक, और ये हमारा क्या है, मैक्सिमम पॉइंट। तो ये पॉइंट हमारा हो गया मिनिमम, तो इसको बोल लेंगे पी वन पॉइंट, इसको बता देंगे हम लोग पी टू पॉइंट, ठीक है, क्योंकि ये दूर है, ठीक, ये मैक्सिमम है, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, अब इनके बीच में एक हम लोग स्ट्रेट लाइन को क्या कर लेंगे, ड्रॉ कर लेंगे। ठीक, ये प्रोसेस है किसका, हम डिवाइड एंड कॉन्कर रूल से इसको हम कॉन्वेक्स हल को सॉल्व करेंगे। तो हम लोग ने एक मिनिमम पॉइंट ले लिया, एक मैक्सिमम पॉइंट ले लिया। मिनिमम पॉइंट को हम लोग ने बोला पी वन और मैक्सिमम पॉइंट को हम लोग ने बोला पी टू। तो हम लोग के पास दो चीज़ बन गई। इस जो हमारे पास जैसे पॉइंट थे दो पार्ट में डिवाइड हो गए, तो ये हो गया अबव पार्ट, इसको बोलते हैं अपर पार्ट, उसके बोलते हैं लोअर पार्ट। अपर पार्ट को हम लोग बोल दिए एक्स वन और लोअर पार्ट को बोल दिए एक्स टू। और हम लोग क्या करेंगे, इसी के माध्यम से लोग करेंगे तो सारे पॉइंट जब कवर हो जाएंगे तो हमारा एक्स वन और एक्स टू को ऐड करने के बाद बन जाएगा हमारा एक्स। एक्स को बोलेंगे हम लोग क्या, कॉन्वेक्स हल। तो अब क्या करेंगे हम लोग, अब हम ये देखेंगे कि जो P1 और P2 जिसके जो अपर पार्ट है क्या वो एम्प्टी है, तो बट यहाँ देखिए अपर पार्ट एम्प्टी नहीं क्योंकि बहुत सारे पॉइंट है। जब एम्प्टी ना हो तो हम लोग क्या करेंगे, ये P1 और P2 से जो भी इस लाइन से जो पॉइंट दूर होगा अबव में, जो अपर पार्ट में जो दूर होगा उसको हम लोग मान लेंगे P maximum. तो हमारा ये पॉइंट क्या हुआ, P maximum, क्योंकि ये पॉइंट हमारा क्या है, दूर है, तो इसको मान लेंगे हम लोग P maximum. अब जब P maximum मान लिया तो क्या करेंगे, P1 से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे किसकी ओर, P, P max की ओर स्ट्रेट लाइन, ठीक। और उसी तरह हम लोग एक पॉइंट और ड्रॉ करेंगे P2 से P max में स्ट्रेट लाइन की ओर, ठीक। ये हमारा क्या हुआ, P max मिल गया, ठीक। अब देखिए हमारे पास दो पॉइंट अभी भी बाहर रह गए, अब इनको भी तो हम लोग को कनेक्ट करना है। तो हम लोग अब क्या करेंगे, हम लोग क्लॉक वाइज मूव करेंगे, क्लॉक वाइज ऑर्डर को हम लोग कवर करेंगे। तो जब क्लॉक वाइज ऑर्डर करेंगे तो हम लोग जब क्लॉक वाइज इस तरह मूव करते हैं, ठीक। तो हम लोग अब इस लाइन में देखेंगे कि कौन सा पॉइंट दूर है, तो मतलब एक ही पॉइंट है, तो यही हमारा क्या हो गया, पी मैक्सिमम हो गया, ठीक। तो इस पॉइंट से एक पॉइंट हम लोग ये ड्रॉ कर देंगे, इस पॉइंट से P1 में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे और इस लाइन से इस पी मैक्स को हम लोग एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक। अब देखिए ये इधर पॉइंट जो P2 से और पी मैक्स के अबव हम चेक करेंगे अब कि कौन सा पॉइंट मैक्सिमम है। तो यहाँ पे देखिए एक ही पॉइंट है, तो इसको ही पी मैक्स लेंगे, पी मैक्स, ठीक। तो इसी पॉइंट से हम लोग एक लाइन स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे किसी P2 की तरफ, और इसी तरह एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरह पी मैक्स से ये पी मैक्स की तरफ, ठीक। अब देखिए हमारा पी मैक्स मतलब हमारा जो अपर पार्ट हो गया वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अपर पार्ट को हम लोग ने कनेक्ट कर लिया। अब same as it is process हम लोग करेंगे क्या, लोअर पार्ट में। लोअर पार्ट में क्या करेंगे हम लोग, इस लाइन से पी वन पी टू की लाइन में सबसे देखेंगे, इधर आप लोग कह लीजिए इस पॉइंट से सबसे दूर कौन सा पॉइंट है, ये पॉइंट है, ठीक। ये पॉइंट दूर है, इसको मान लेंगे पी मैक्सिमम। ये हमारा क्या हो गया, पी मैक्सिमम। तो हम लोग क्या करेंगे, इससे एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे, सॉरी ये स्ट्रेट लाइन यहाँ पे ड्रॉ हो गया। और अब देखेंगे एक पॉइंट इधर से हम लोग ड्रॉ कर देंगे स्ट्रेट लाइन, ठीक। जब हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिए, अब देखिए हम लोग क्लॉकवाइज मूव करेंगे। इधर देखिए एक पॉइंट, एक भी पॉइंट नहीं है, ठीक। और इधर देखिए दो पॉइंट अभी बाकी हैं। अब हम लोग चेक करेंगे कि इन दोनों में से इस लाइन से P1 और इस लाइन से, ये मान लीजिए P3, P3 line से कौन सा पॉइंट दूर है, तो देखिए ये पॉइंट दूर है, तो इसको P maximum मान लेंगे और इस पॉइंट को हम लोग इससे कनेक्ट कर देंगे स्ट्रेट लाइन से, ठीक, और ये हमारा इधर से भी ये कनेक्ट हो गया, स्ट्रेट लाइन जो है कनेक्ट हो गई। ठीक, अब देखिए हमारा सारे पॉइंट को हम लोगों ने कनेक्ट कर लिया है with the help of smallest convex. ठीक, तो हमारा क्या बन गया है, एक स्मॉलेस्ट कॉन्वेक्स पॉलीगॉन बन गया। और जो ग्रीन कलर है वही हमारा क्या होगा, कॉन्वेक्स होल होगा। जो रेड कलर है उसको हम लोग क्या कर लेंगे, बाद में इरेज कर देंगे। तो हमारा जो पॉइंट बनेगा क्या बनेगा, ये ग्रीन कलर का ये जो पॉइंट है, इस तरह हम लोग इस पॉइंट को क्या कर लेंगे, कवर कर लेंगे। ये हमारा जो ग्रीन से हम लोगों ने बनाया है, जो कनेक्ट किया पॉइंट्स को, यही हमारा क्या हो गया, कॉन्वेक्स हल हो गया। तो इसमें सबसे पहले करेंगे क्या, जो हमारा ये तो सॉल्व हो गया, तो हम लोग जो प्रोसेस बता दें दोबारा जिस जिससे आपको क्लियर हो जाए। पहले सबसे पहले क्या करेंगे, हम लोग दो पॉइंट ले लेंगे, मिनिमम और मैक्सिमम पॉइंट लेंगे, दोनों के बीच हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब तो जब हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे तो हमारे पास दो पार्ट बन जाएंगे, एक अपर पार्ट बन जाएगा उसको हम लोग नाम दे देंगे एक्स वन, और लोअर पार्ट बन जाएगा उसको नाम दे देंगे हम लोग एक्स टू पार्ट दे देंगे। ठीक, तो जब हम अपर पार्ट में देखेंगे अगर एम्प्टी नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, पी वन पी टू से एक हम लोग सबसे दूर जो इस लाइन से दूर जो पॉइंट होगा, जो मैक्सिमम दूर जो पॉइंट होगा उसको हम लोग मैक्सिमम मान लेंगे, उससे हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे पी वन और पी मैक्स से। ठीक, उसके बाद चेक करेंगे कौन सा पॉइंट बाहर रह गए हैं। तो हमारे पास देखिए ये पॉइंट बाहर रह गया, तो हम लोगों ने इसका पॉइंट ले लिया और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी। सेम एट हम लोग ने इधर किया, बट जो हम लोग पॉइंट कवर करेंगे वो हम लोग क्या करेंगे, क्लॉक वाइज ऑर्डर में करेंगे। ठीक, क्योंकि हमारे जो पॉइंट बाहर रहेंगे उसी को हम लोग क्या करेंगे, किससे, क्लॉक वाइज ऑर्डर में। ठीक, तो सेम ऐसी प्रोसेस हम लोग ने किया लोअर पार्ट में, सबसे दूर जो पॉइंट है उसको हम लोग पी मैक्स मान लिया और हम लोग ने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी पी वन से और पी टू से। उसके बाद चेक करेंगे कौन सा पॉइंट बाहर रह गया, जो पॉइंट बाहर रह गया उसमें चेक करेंगे कि कौन सा पॉइंट दूर है। तो ये पॉइंट दूर था तो हम लोग ने इसको मैक्सिमम मान लिया, फिर इससे इसको कनेक्ट कर दिया पी वन से और इसको कनेक्ट कर दिया, तो हमारे क्या हो सारे पॉइंट हो गए कवर और ये हमारा बन गया convex hull. Thank you everyone.